हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरा चैनल SabitaCreations में फिर से स्वागत है। चलिए आज फटाफट बनाते हैं पालक के पकोड़ा। आज मैं किचन में कुकिंग करते वक्त हाथ में पालक था, तो मैं सोच ही रही थी कि पालक का भुजिया बनाऊं या पालक का सब्जी बनाऊं या क्या, एक्चुअली मेरा कन्फ्यूजन हो गई थी। तो आइडिया आया कि मैं आज पालक का पकोड़ा बना लेते हैं और फटाफट मैं बना ली। तो बस मैं फिर शुरू हो गई। फिर क्या था, एक बाउल में और थोड़ा सा पालक था उसको मैं ले ली। उसके बाद मैंने आधा टुकड़ा प्याज चॉप करके ले लिया है और दो ग्रीन चिल्ली उसको भी चॉप कर लिया है। बस थोड़ा सा अजवाइन इसको मैंने हाथ में थोड़ा रब कर लिया, इसको भी डाल दिया इसमें। एक चुटकी खाने वाला सोडा इसमें डाल दिया, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक, और पास ही में था मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट, उसको मैंने डाल दिया आधा चम्मच जैसे। पे मैंने दो चम्मच पहले बेसन डाला, उसके बाद में इसको मैंने मिक्स किया, हाथों से ही मिक्स किया। और हाँ दोस्तों, इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला क्योंकि पालक में ऑलरेडी पानी रहता है थोड़ा बहुत, तो इसको आ, मिक्स करते वक्त इसमें से पानी थोड़ा थोड़ा बहुत छोड़ने लगता है। हाँ, मेरा बेसन थोड़ा सा कम पड़ गया तो मैं और एक स्पून इसमें और थोड़ा सा बेसन डाला है। अच्छे से हाथों से मिक्स करने के बाद में ये पकोड़ा बनने के लिए एकदम तैयार है। देखिए यहाँ पर आप सबसे एक सीक्रेट शेयर करूँगी। तो मेरा यहाँ पर कढ़ाई में तेल पहले से बैठाई थी गर्म होने के लिए, तेल भी गर्म हो चुका है। तो मैं इसमें एक चुटकी नमक डाल दूँगी ताकि मैं बेसन जो, जो है वो थोड़ा सा तेल ज़्यादा कर लेता है। अगर तेल में थोड़ा सा नमक मिला दिया जाए तो बेसन तेल थोड़ा सा कम सोख करेगा। पर पकोड़ा तलना स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर स्पून से डाल रही हूँ, आप लोग चाहे तो हाथ से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे पकोड़े को गोल्डन ब्राउन होने तक इधर उधर करके दोनों साइड में अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो ये लगभग दस मिनट का अंदर में बन जाने वाला रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। पालक होने के कारण ये हेल्दी तो है ही है, यकीन मानिए ये पकौड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो फ्रेंड्स, पालक से बनने वाले झटपट रेसिपी आप लोगों को अगर पसंद आया तो मेरा वीडियो को एक लाइक, प्यारा सा कमेंट और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अलग और नए वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।